आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel VN PHARMA LECTURES में। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी लेके आया हूँ, जो कि आपका डिप्लोमा फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर दोनों की ऑनलाइन परीक्षा और उससे पहले होने वाले Mock test से संबंधित है, जिसमें आपको मैं step by step सारी जानकारी देने वाला हूँ, जिससे कि आपकी Mock test के दौरान आपसे कोई गलती ना हो जाए और ऑनलाइन परीक्षा में आपको किसी भी तरह की असुविधा ना उत्पन्न हो। तो इस जानकारी को पूर्णता प्राप्त करने के लिए इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। सबसे पहले इसमें जो स्टेप स्टार्ट करना होगा आपको, वो होगा candidate login and dashboard, जिसमें आपको क्या होगा, आपकी URISE Portal पे, जिसका आपको आईडी और पासवर्ड पहले से ही मिला हुआ होगा, उस URISE Portal पे आपको एक लिंक प्राप्त हुआ होगा। तो सबसे पहले क्या करेंगे, छात्र को उस अपने यूआरएल लिंक के ऊपर क्या करना होगा, क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुल के दिखेगा, जिसमें आपको अपना क्रेडेंशियल डालना होगा login आईडी और पासवर्ड का। जब आप login आईडी और पासवर्ड वहाँ डालेंगे तो वहाँ पे नीचे आपको एक कॉन्टिन्यू ऑप्शन आएगा। इस कॉन्टिन्यू ऑप्शन पे आपके जाके क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपको नेक्स्ट स्टेप पे प्रोसीड किया जाएगा। लेकिन उससे पहले आपको एक विशेष जानकारी देना चाहूँगा कि इसको आप दिए गए ब्राउज़र के अंदर ही खोलें। आपका जो ब्राउज़र होना चाहिए वो Google Chrome वर्जन 75 या इससे ऊपर होना चाहिए, या Mozilla Firefox वर्जन 70 या इससे ऊपर होना चाहिए। आप इस चीज़ का विशेष ध्यान दें कि आप इन्हीं ब्राउज़रों का यूज़ करें, जिससे कि आपको ये जो है इस तरह की login करने में कोई भी असुविधा ना हो। नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, नेक्स्ट स्टेप में क्या करना होगा आपको, Registration form, यहाँ पे देखिए पंजीकरण फॉर्म खुल के आएगा, जिसमें आपको दी गई डिटेल को फिल करना होगा, जैसे कि login आईडी, आपका नाम, कॉन्टैक्ट नंबर, Email Id और आपका कौन सा प्रोग्राम है, यानी कि आपका कौन सा कोर्स है और उसमें पेपर कोड, ये सारी डिटेल आप डाल सकते हैं। और अच्छा, ये चीज़ में आपको एक विशेष विशेष ध्यान ये देना है कि आप जिस भी चीज़ से आप अपना Mock test दे रहे हैं, या तो वो लैपटॉप हो या स्मार्टफोन हो या डेस्कटॉप हो, इसमें कैमरा और उसका माइक्रोफोन दोनों प्रॉपरली काम करना चाहिए। अगर आप इस तरह की गाइडलाइन को फॉलो नहीं करते हैं, यानी कि आपका माइक्रोफोन या कैमरा कोई भी काम नहीं करता है, तो उस कंडीशन में आप Mock test भी नहीं दे पाएंगे और ऑनलाइन परीक्षा में भी आपको असुविधा उत्पन्न होगी और आपका परीक्षा में भी डिले होगा और आपको Mock test में भी असुविधा उत्पन्न हो जाएगी।
ठीक है, और इसमें आपको लिंक जो दिया गया है URISE Portal के थ्रू उस पर ही क्लिक करके login करें, ना कि उसमें आप कोई छेड़छाड़ करें। ठीक है, उस पर आप login करने के बाद सारी डिटेल फिल करने के बाद यहाँ पे देखिए आप लिखा है I agree the above details are correct, यहाँ पे आप टिक मार्क करेंगे और प्रोसीड एप्लीकेशन पे चले जाएंगे। प्रोसीड एप्लीकेशन पे जाने के बाद क्या होगा, नेक्स्ट स्टेप में जब आप बढ़ेंगे तो छात्र का roll number, mobile number, email ID, विषय कोड और नाम जैसे विवरणों की जांच करनी होगी। यहाँ पे एक देखिए नोट दे रखा है, नोट यदि उपरोक्त विवरण सही है तो Face Training व Mock test के साथ आगे बढ़ सकते हैं और किसी भी विसंगति के मामले में आप URISE Portal पर जा सकते हैं और बदलाव कर सकते हैं। परिवर्तन प्लेटफॉर्म पर 48 घंटों में दिखाई देंगे, यानी कि आप जल्द से जल्द अगर ये चीज़ नहीं करेंगे तो आपको जो ये 48 घंटे का टाइम दे रहा है, ये आपका एक बार टाइम निकल जाने के बाद आप Mock test में अपीयर नहीं हो पाएंगे। तो इसलिए जैसे ही पहले दिन Mock test का पोर्टल खुलता है आप तुरंत इस Mock test देना स्टार्ट कर दें। यहाँ से होने के बाद आपको नेक्स्ट स्टेप में दिखेगा कि आपका एप्लीकेशन कंप्लीट हो गया है। अब आप Face Training के लिए दोबारा login करें। फिर आपको क्या होगा, दोबारा से login करना होगा। उस कंडीशन में क्या होगा, candidate जब दूसरी बार login करेगा तो कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के आएगा, जिसमें आपको क्या करना होगा, आपकी फ़ोटो क्लिक की जाएगी। टेक फ़ोटो का ऑप्शन आ रहा है, वहाँ पे आपकी फ़ोटो क्लिक की जाएगी। फ़ोटो क्लिक करने के बाद क्या होगा, जिस भी candidate का आपका Mock test होना है उसका फेस जो आपने एंट्री की है उस फेस से मैच करना चाहिए। तो इसलिए आप कैमरे के सामने पूरी तरह से फोकस्ड होके अपनी फ़ोटो क्लिक कराएंगे, जिससे कि आपका जो फेस हो वो प्रॉपरली मैच हो सके। और कुछ इस तरीके से नेक्स्ट इंटरफेस में आप दिखाई देंगे। यहाँ पे एक एग्जांपल के तौर पे दे रखा है कि किस तरीके से यहाँ पे आपका इंटरफेस खुल के आएगा। आपकी फ़ोटोज़ दिखेगी, login आईडी दिखेगा, आपका नाम दिखेगा, कॉन्टैक्ट नंबर दिखेगा, Email Id दिखेगा, आपका क्या कोर्स है। अगर आप फर्स्ट ईयर में हैं तो आप डी फार्म फर्स्ट ईयर दिखेगा या डी फार्म सेकेंड ईयर दिखेगा। इन केस आप दूसरे इंजीनियरिंग कोर्सेज या Polytechnic अदर कोर्सेज में हैं तो आपका वो कोर्स, और आपका सेमेस्टर सिस्टम है तो सेमेस्टर सिस्टम, और ईयर सिस्टम है तो ईयर सिस्टम में दिखेगा, और आपका पेपर कोड दिखाई देगा। ठीक है, इस तरीके का इंटरफेस दिखने के बाद आप क्या करेंगे, नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे और वहाँ पे क्या करेंगे, परीक्षाओं को देख सकेंगे कि आपको कौन-कौन सी परीक्षाएं निर्धारित की गई हैं। और वहाँ पे क्या करना होगा, आपको परीक्षा देने के लिए अलाउ किया जाएगा और सिर्फ उसके लिए आपको एक चांस मिलेगा।
और यहाँ पे देखिए दिया है टेस्ट असाइन फाइव और टेस्ट कितना दिया है दो, टू, दो टेस्ट दे दिया है, फाइव टेस्ट असाइन किए गए हैं और थर्टी मिनट का टेस्ट है। तो यहाँ से आप कंटिन्यू बटन क्लिक करेंगे और कंटिन्यू बटन क्लिक करते ही आपका नेक्स्ट स्टेप स्टार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट स्टेप में देखेंगे आपका क्या, यहाँ पे एक ऑप्शन दे रहा है प्रोसीड नाउ, उसके नीचे आप देखेंगे ऑप्शन में camera, microphone, browser, internet speed, ये सारी चीज़ें वेरीफाई करा जाएगा। जब सिस्टम इन सारी चीज़ों को वेरीफाई कर लेगा तभी आपका ये आगे प्रोसीड होगा। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप आपका आ जाएगा Pre-Examination Steps. इसमें क्या होगा, एक तरीके से आपको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के द्वारा आपको मॉनिटर किया जाएगा कि आप किसी तरह की कोई गलत गतिविधि तो नहीं कर रहे हैं एग्ज़ाम देने के टाइम में, आप टेस्ट विंडो से कहीं मूव तो नहीं कर रहे हैं, किसी तरह का नेविगेशन तो नहीं कर रहे हैं, या अपने कैमरे के साथ कोई छेड़छाड़ तो नहीं कर रहे हैं, या कैमरे के पीछे कोई लाइट तो ऐसी नहीं लगा रखी जिससे कि आपका फेस देखने में कोई प्रॉक्टर को इंटरप्शन हो रहा है उसमें। इस तरह से सारी चीज़ों को देखते हुए, ध्यान रखते हुए आपको आगे के स्टेप में फिर आगे प्रोसीड करने के लिए दिया जाएगा और वहाँ पे आपको प्रोसीड नाउ का बटन आएगा जो कि आपको दबाना है। यह बटन का कलर जो रहेगा वो ग्रे कलर का रहेगा। यहाँ पे नीचे नीचे दिया हुआ है ये प्रोसीड नाउ, ये प्रोसीड नाउ आप देखेंगे यहाँ पे जो एरो बना के रखा गया है, यहाँ पे आप क्लिक कर लेंगे। इस वाले में I have read all the instructions वाले में यहाँ से आप क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे प्रोसीड नाउ पे टिक कर देंगे। अब क्या होगा, नेक्स्ट स्टेप में जो प्रोसीड नाउ है आपका ग्रे से सीधे कन्वर्ट हो जाएगा आपका ग्रीन में। जब ये ग्रीन में कन्वर्ट हो जाएगा उस कंडीशन में आपका क्या हो जाएगा, आप नेक्स्ट स्टेप पे पहुंच जाओगे। नेक्स्ट स्टेप पे पहुंचने के बाद, और यहाँ पे एक चीज़ और विशेष ध्यान देना है आपको, यहाँ पे परीक्षा से रिलेटेड सारे दिशा निर्देश दिए रहेंगे कि कैसे कैसे क्या क्या स्टेप आपको फॉलो करने हैं। तो इस चीज़ को आप बाकायदे पूरा एक एक स्टेप पढ़ लेंगे, उसके बाद ही आगे बढ़ेंगे। और ग्रीन बटन जब यहाँ पे अपीयर हो जाएगी उसके बाद आप अपना देखिए यहाँ पे इस तरीके का कुछ इंटरफेस टेस्ट विंडो आपको दिखेगी। यहाँ पे टेस्ट स्क्रीन देखिए इस तरीके से दिखेगी आपको, क्वेश्चंस दिखेंगे। यहाँ पे आपको लेफ्ट हैंड साइड पे क्वेश्चन पैनल है कि आपने कौन-कौन सा सेलेक्ट कर लिया है, कौन-कौन सा बचा हुआ है। अगर आप जो सेलेक्ट कर लोगे वो ग्रीन दिखेगा कुछ इस तरीके से, जैसे यहाँ पे आपका दिखाया गया है। देखिए ये जो टेस्ट आपने क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लिए हैं वो ग्रीन दिख रहा है, रिमेनिंग ऑल आपके ग्रे दिख रहे हैं। तो इस तरीके से आप इसको नेक्स्ट स्टेप में फॉरवर्ड करते जाएंगे और आपने कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लिए हैं वो आपके लेफ्ट हैंड के साइड में क्वेश्चन पैनल के अंदर दिखाई देगा। यदि आप इस बीच में अपना कैमरा ऑफ करते हैं या प्रॉपर उचित लाइट की व्यवस्था नहीं रखते हैं तो क्या होगा, प्रॉक्टर वहाँ पे मौजूद होंगे जो आपकी ऑनलाइन प्रॉक्टरिंग करते रहेंगे। वहाँ से आपको वो दिशा निर्देश देंगे कि आप अपना कैमरा ऑन करें और आप अगर फॉलो नहीं करते हैं उनको तो आपके ऊपर कार्रवाई भी हो सकती है। इसलिए प्रॉक्टर की बातों को भी ध्यान से सुनें और कुछ ऐसा ना करें जिससे कि आपकी परीक्षा में आपको कोई असुविधा उत्पन्न हो। तो इसलिए प्रॉपर टेबल के ऊपर रख कर अपने फ़ोन, लैपटॉप या जिस भी किसी चीज़ से आप परीक्षा दे रहे हैं उसको आप प्रॉपर टेबल पे रखें, हिलाए डुलाए ना, पूरी तरीके से कम्प्लीटली स्टेबल जगह पे रखें, टेबल को साफ़ सुथरा रखें, उस पर कोई भी और अदर मटेरियल मत प्रेजेंट रखें, क्योंकि प्रॉक्टर कभी भी एग्ज़ाम के बीच में, एग्ज़ाम के बीच में आपका क्या करेगा, कैमरा वो टर्न करवा सकता है चारों तरफ और वो देख सकता है कि क्या है आपके आसपास मौजूद है, कोई आपकी मदद तो नहीं कर रहा है या किसी तरह की कोई और आपको जानकारी तो नहीं दी जा रही या आप कोई किसी तरीके का मोबाइल फ़ोन या कोई अदर गैजेट्स तो नहीं यूज़ कर रहे हैं। तो इसलिए आपको क्या करना है, इन सब बातों का विशेष ध्यान रखना है कि आपकी परीक्षा के दौरान आपके आसपास आपके कमरे में कोई नहीं हो, उचित रोशनी हो, आपका माइक्रोफोन कैमरा प्रॉपरली काम कर रहा हो, इंटरनेट स्पीड बहुत महत्वपूर्ण है, वो भी प्रॉपर होनी चाहिए। अगर आपके पास कोई दो या तीन वैकल्पिक इंटरनेट की भी व्यवस्था है तो उसको भी अपने साथ रखिए। अगर आपका नेटवर्क फ्लक्चुएशन आ रहा है तो उस केस में आप तुरंत दूसरे इंटरनेट से जुड़ जाइए और अपनी परीक्षा को स्टार्ट कीजिए, क्योंकि आप अगर ज़्यादा देर तक आधे घंटे से ज़्यादा विंडो से गायब रहते हैं तो आप उसके बाद परीक्षा नहीं दे पाएंगे। फिर उस कंडीशन में आपका वो विषय की परीक्षा जो है उसमें आपको नुकसान झेलना पड़ सकता है। इसलिए क्या करना होगा, आप वैकल्पिक इंटरनेट की भी व्यवस्था अपने पास रखिए। नेक्स्ट स्टेप पे क्या करेंगे, जब आपका टेस्ट कंप्लीट हो जाए, अच्छा एक चीज़ और मैं आपको बताना भूल गया यहाँ पे कि अगर आपको टेस्ट में कोई भी असुविधा उत्पन्न हो रही है, टेक्निकल कोई इश्यूज आ रहे हैं, तो आपको हेल्पलाइन नंबर भी प्रोवाइड कराए जाएंगे, उस हेल्पलाइन नंबर से भी आप संपर्क कर सकते हैं। और आप पे ऑनलाइन जो प्रॉक्टर अवेलेबल होंगे वहाँ पे भी आप उनसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। नीचे उसकी देखिए विंडो ये दे रखी है, चैट विथ प्रॉक्टर, यहाँ पे जो ऑप्शन दे रखा है, यहाँ पे आप क्लिक करके प्लस के ऑप्शन पे यहाँ पे आप प्रॉक्टर से बात कर सकते हैं कि सर मुझे ये ये असुविधा हो रही है परीक्षा देने में, वो आपकी वहाँ पे मदद कर सकते हैं। आपको वहाँ पे वो जानकारी दे देंगे कि आप ये ये चीज़ें करें तो आपको परीक्षा देने में जो असुविधा उत्पन्न हो रही है उससे आपको आपकी समस्या का समाधान हो जाएगा। ठीक है, और प्रॉक्टर जो है आपको लगातार मॉनिटर करता रहेगा, इसलिए आपको क्या करना है, किसी भी तरह की कोई ऐसी एक्टिविटी नहीं करना है जिससे कि आपके ऊपर कोई अनुचित साधन प्रयोग करने की कार्रवाई की जाए। अंततः आपको क्या करना है, जब आपका अगर मान लीजिए आपकी परीक्षा पहले ही समाप्त हो जाती है, मतलब आप पहले ही क्वेश्चन सारे कंप्लीट कर ले जाते हो, तो आप वहाँ पे टेस्ट सबमिट का ऑप्शन जो दे रहा है वहाँ पे आप जाके टेस्ट सबमिट कर सकते हो और आपका टेस्ट सबमिट हो जाएगा। और लास्ट में आपको इस तरीके से इंटरफेस कुछ दिखेगा, टेस्ट सबमिट सक्सेसफुली। तो ये जब तक इंटरफेस ना दिखे आपको तब तक समझ लीजिए कि आपका ये विंडो पे ना दिखाई दे ऐसा टेस्ट सबमिटेड सक्सेसफुली, तब तक समझ लीजिए कि आपका टेस्ट सबमिट नहीं हुआ है। इन केस आपका टाइम पूरा हो जाता है और आप टेस्ट सबमिट कर नहीं पाते हो तो वो ऑटोमेटिकली आपका टेस्ट सबमिट हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको वो दिखेगा बाद में क्वेश्चंस, बट क्या करेंगे, आपका समय पूरा होने के बाद वो पंद्रह मिनट तक आपको दिखेगा, बट आप क्या कर सकते हैं, उस पंद्रह मिनट के अंदर में आप सिर्फ और सिर्फ उस क्वेश्चंस को देख सकते हैं, उसके आंसर्स नहीं दे सकते हैं। तो इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है कि समय के अंदर ही रहते हुए अपना टेस्ट सबमिट कर दें। अगर आप नहीं कर पाते हैं इन केस तो आपका वो टेस्ट ऑटोमेटिकली सबमिट हो जाएगा। नेक्स्ट स्टेप में आपको देखिए मैंने आपको ये बता ही दिया है कि क्या है, प्रॉक्टर के थ्रू आप, मैसेज के थ्रू आप प्रॉक्टर से भी बात कर सकते हैं। उसमें देखिए कुछ विशेष चीज़ें हैं कि अगर कोई छात्र परीक्षा में पंद्रह मिनट से ज़्यादा अनुपस्थित रहता है अथवा किसी छात्र का इंटरनेट पंद्रह मिनट से ज़्यादा देर तक बंद रहता है तो उसे अनुचित साधन के प्रयोग के तहत दंडित किया जा सकता है। मीन्स आपको ये बहुत विशेष ध्यान देना है कि पंद्रह मिनट से ज़्यादा आपका कैमरा किसी भी कंडीशन में बंद नहीं होना चाहिए। अगर आपका कैमरा पंद्रह मिनट से ज़्यादा बंद होता है तो उस स्थिति में आपको अनफेयर मीन्स यानी कि यूएफएम के तहत आपके ऊपर कार्रवाई की जा सकती है, जिससे कि आपका उस पेपर में नुकसान भी हो सकता है। दूसरी विशेष बात क्या है कि छात्र की परीक्षा के Registration के दौरान उपस्थित फ़ोटो, परीक्षा के दौरान उपस्थित फ़ोटो को रिजल्ट खुलने से पहले प्राविधिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश लखनऊ में पंजीकृत फ़ोटो से मिलान करवाया जा सकता है। आपका फ़ोटो वेरिफिकेशन भी किया जा सकता है और वहाँ पे अगर आप फेल होते हैं फ़ोटो वेरिफिकेशन में तो उस कंडीशन में क्या होगा, आपकी परीक्षा को रद्द कर दिया जाएगा और उससे आपको बहुत सारी असुविधाएँ उत्पन्न हो सकती हैं। आपका रिज़ल्ट डिले हो सकता है, आपकी मार्कशीट डिले हो सकती है, बहुत सारी असुविधाएँ उत्पन्न होंगी। अगला स्टेप जो होगा, यदि आपका इंटरनेट या बिजली ख़राब हो जाए तो आपको हेल्पलाइन नंबर से तत्काल संपर्क करना है। तुरंत उनको हेल्पलाइन नंबर पर सूचित कीजिए, आपका टेस्ट पुनः जारी कर दिया जाएगा और ऐसी स्थिति में परीक्षा वहीं से प्रारंभ होगी जहां से आपने छोड़ा था परीक्षा को। मीन्स कि आपका परीक्षा जितना क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट कर लिया उस क्वेश्चन को आपको हटाया नहीं जाएगा। लेकिन क्या होगा, आपके जो बचे हुए आंसर रहेंगे उनके क्रम में बदलाव कर दिया जाएगा। मीन्स अगर मान लीजिए आपने छः क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लिए हैं तो सातवां क्वेश्चन जो होगा पहले कुछ और था, अभी वो सातवां क्वेश्चन जो 25 नंबर का क्वेश्चन था वो सातवां हो गया, सात नंबर वाला क्वेश्चन बारहवें पे चला गया। इस तरीके से रीसफल हो जाएंगे वो, ये मतलब कि उनका जो अरेंज, मतलब जो पहले सीक्वेंस था वो सीक्वेंस अब चेंज हो जाएगा। अच्छा, एक और विशेष जानकारी है इसमें कि अगला स्टेप जो है, इसमें बहुविकल्पीय प्रश्न से परीक्षा होगी, जिसमें आपको पिछले प्रश्न पर भी जा सकते हैं और इस परीक्षा में कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं होगी, सभी प्रश्नों का उत्तर दे सकते हैं। तो क्या करना है आपको, इसमें सबसे पहले चीज़ सभी विद्यार्थियों के लिए है कि आप लोग जब भी परीक्षा दें तो क्वेश्चंस तो बिल्कुल ना छोड़ें। अगर आप क्वेश्चन छोड़ते हैं तो उसमें नुकसान आपका है, तो इसलिए जो है सारे क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने होंगे और अटेम्प्ट करिए। अटेम्प्ट करेंगे, सही गलत जो नहीं आ रहा है उसमें भी अटेम्प्ट करने की कोशिश कीजिए, जो आपको लगे कि नियरली करेक्ट आंसर है उस पर आप टिक कीजिए, क्वेश्चंस छोड़े ना और समय अनुसार उसको क्वेश्चंस को कर लें। इसमें देखिए नेक्स्ट स्टेप क्या है, 25 से अधिक नेविगेशन काउंट होने पर छात्र अनुचित साधन का प्रयोग का दोषी ठहराया जा सकता है। 25 से अधिक नेविगेशन, नेविगेशन का मतलब कि आप अपनी जिस विंडो पे टेस्ट दे रहे हैं उस टेस्ट विंडो से हट के आप किसी और विंडो पे चले जाएं, तो ऐसा कुछ आप कर रहे हैं तो उस कंडीशन में अगर ये बात आपने 25 बार की या 25 से ज़्यादा की तो क्या होगा, उसमें आपको अनुचित साधन का प्रयोग करने के तहत कार्रवाई की जा सकती है। ये नेविगेशन एक तरीका और होता है जिससे कि आपका नेविगेशन ये होता रहता है। अगर आप मान लीजिए फ़ोन के साथ में पेपर दे रहे हैं और फ़ोन पे आपके मैसेज आ रहा है, तो मैसेज आता है तो पॉपअप होके आपके वापस ऊपर विंडो पे दिखता है। जो विंडो पे दिखता है आपका मैसेज, या आप मान लीजिए लैपटॉप से दे रहे हैं तो वहाँ पे ईमेल का नोटिफिकेशन ऑन है, तो ईमेल पे जो मेल आते रहेंगे आपके मेल आईडी पे जो भी मेल आते रहेंगे उसकी वजह से विंडो पे पॉपअप नोटिफिकेशन आएगा, वो नोटिफिकेशन भी आपका नेविगेशन में काउंट होगा। तो इसलिए आप जब भी परीक्षा दें, जिस भी डिवाइस से दें, लैपटॉप से या फ़ोन से, तो विशेषतः इस चीज़ का ध्यान दें कि आपका जितना भी नोटिफिकेशन हो वो बंद हो, क्योंकि एक घंटे की बात है, एक डेढ़ घंटे के लिए जब आप परीक्षा में बैठे तो नोटिफिकेशन की ज़रूरत नहीं है आपको। उस समय नोटिफिकेशन आपका बंद हो, जिससे कि आपका नेविगेशन काउंट जीरो ही रहे, और अगर वो हो भी तो एक दो चार हो, जिससे कि आपके ऊपर कोई भी कार्रवाई ना की जा सके। अगर आप 25 से ऊपर गए तो आप यूएफएम कैंडिडेट बन सकते हो, आपके ऊपर अनफेयर मीन्स के तहत कार्रवाई की जा सकती है, अनुचित साधन प्रयोग के तहत कार्रवाई की जा सकती है। दूसरी और बहुत विशेष ध्यान देने वाली बात है, ये स्पेशली छात्रों के लिए बहुत ही विशेष ध्यान देने वाली बात है कि आप ऐसा कुछ ना करें जिससे कि आपको प्रॉक्टर किसी तरह से आपके ऊपर कार्रवाई करे। सबसे पहला, आप उचित परिधान पहने, ऐसा कपड़ा पहने कि जो देखने में कभी भी बुरा ना लगे सामने वाले, ना परीक्षा लेने वाले को, ना परीक्षा देने वालों को। आपको खुद से पता होना चाहिए कि आप सबसे बढ़िया तो आपके कॉलेज का यूनिफॉर्म पहन लें, सबसे अच्छा ड्रेस वो होगा आपके लिए, कोई भी कोई उसमें कोई भी क्वेश्चनिंग नहीं होगी। नेक्स्ट, कैमरे के सामने अज्ञात चेहरा दिखाई नहीं देना चाहिए। मीन्स जहाँ पे आप परीक्षा दे रहे हैं वहाँ पे किसी की तरह की कोई हलचल ना हो, कोई दूसरा व्यक्ति ना हो, आपकी जगह कोई और ना बैठ जाए। तीसरी विशेष ध्यान देने वाली बात है कि कैमरा फ़ोन को आपको म्यूट नहीं करना है या उसका आवाज़ कम नहीं करना है। बहुत लोग क्या करते हैं कि आवाज़ को उसकी म्यूट कर देते हैं और आपस में बात करते हैं या फिर उसका वॉल्यूम कम कर देते हैं। तो इस तरह की किसी भी किसी भी काम को नहीं करना है कि जिससे कि आपके ऊपर कोई कार्रवाई की जाए, क्योंकि अगर प्रॉक्टर को ऐसा कुछ संदेह हुआ तो आपसे तुरंत माइक्रोफोन में बोलने के लिए या आपका नाम पूछ लेगा। माइक्रोफोन से आपको कुछ भी वो इंस्ट्रक्शंस ऐसा दे सकते हैं जिससे कि आप पकड़े जा सकते हैं कि आपने माइक्रोफोन बंद कर रखा है या माइक्रोफोन का आवाज़ कम कर रखा है। तो ऐसा आप कोई भी कार्य कार्य ना करें जिससे कि आपके ऊपर कोई कार्रवाई हो। हाँ, एक चीज़ और, अगला पॉइंट जो आपको ध्यान देने वाली बात है कि प्रश्न जो आपकी स्क्रीन पर दिख रहे हैं उसको बहुत ही तेज़ी से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है कि आपको कोई क्वेश्चन दिखाई पड़ रहा है तो उसको बहुत ही तेज़ तेज़ लाउड आवाज़ में पढ़ रहे हैं। आप मन में पढ़ें, क्योंकि आपके साथ और वहाँ कोई है नहीं तो किसको सुनाना है। आप अपनी स्क्रीन पे देखें, मन के अंदर पढ़ें और उस क्वेश्चन के रिलेटेड अगर आपको रफ करना है तो सामने एक ब्लैंक सीट रखें। अगर आपको कुछ, अगर प्रॉक्टर को कुछ डाउट लग रहा है तो आप उसको इस कैमरे के सामने से वो सीट दिखा के कि सर मैं रफ रफ वर्क करना चाह रहा हूँ या मैम मैं रफ वर्क करना चाह रहा हूँ, आप उसको स्क्रीन पे दिखा लीजिए और अपना आराम से पेन रख के अपना रफ वर्क कर सकते हैं, कैलकुलेशन कर सकते हैं, जो भी आप करना चाहेंगे। बट आप ध्यान रखिएगा उसके लिए आप ब्लैंक सीट का ही यूज़ कीजिएगा, सादे पेज का ही यूज़ कीजिएगा, जिससे कि किसी भी तरह की शंका या प्रॉक्टर के मन में किसी भी तरह की दुविधा उत्पन्न ना हो उससे रिलेटेड। मेन चीज़ है। हाँ, और नेक्स्ट पॉइंट आपका ये है कि स्क्रीन से आप बार-बार अपने आप को मूव ना करें। मतलब ऐसा नहीं कि बैठे हुए बहुत लोग हिलते डुलते रहते हैं। आप स्क्रीन पे फोकस्ड होके बहुत ही शालीनता के साथ अपनी परीक्षा दें, जिससे कि उस दौरान आपको कोई डिस्टर्बेंस ना किया जा सके। अच्छा, ईयरफोन का प्रयोग आप नहीं कर सकते हैं परीक्षा के दौरान। किसी भी तरह का हेडफोन आपकी कान के अंदर नहीं लगा हुआ होना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो उसको अनुचित साधन प्रयोग करने के तहत कार्रवाई आपके ऊपर की जा सकती है। नेक्स्ट आपको जो ध्यान रखना है कि किसी भी तरह से आपको मोबाइल फ़ोन का प्रयोग नहीं करना है। जिससे आप परीक्षा दे रहे हैं सिर्फ उसी का प्रयोग करें, उसके अलावा आप किसी तरीके का मोबाइल फ़ोन अपने पास नहीं रखेंगे। यदि आप रखते हैं और पकड़े जाते हैं तो आपके ऊपर अनुचित साधन प्रयोग करने के तहत पूरी तरह से कार्रवाई की जाएगी।
ठीक है, और अगली बात जो आपको ध्यान देने वाली है कि अगल बगल अपने किसी को नहीं बैठाएंगे, किसी भी तरह की बुक्स अपने पास नहीं रखेंगे, किसी भी तरह का इंटरनेट अपने पास अलग से नहीं रखेंगे। इंटरनेट से रिलेटेड वेब सर्च वाली चीज़ें जैसे कि आपके पास कोई लैपटॉप या मोबाइल जो जो आप परीक्षा दे रहे हैं उसको छोड़ के अदर आपके पास डिवाइसेस ऐसी नहीं होनी चाहिए जिससे कि आप क्वेश्चन सर्च करें या करें ऐसी कोई चीज़ें। अगर यदि कोई भी ऐसी चीज़ें आपके पास प्राप्त होती हैं तो आप फिर से यूएफएम Candidate बन सकते हैं और आपके ऊपर कार्रवाई की जा सकती है। तो आपको इसे बच के रहना है, क्योंकि प्रॉक्टर कभी भी आपको कैमरा रोटेट करने के लिए कह सकता है और आपका ये कुछ भी अगर ऐसा दिखा और आप हमेशा जब तक परीक्षा देते रहेंगे उतने समय आप रिकॉर्डिंग कैमरे के साथ में रहेंगे और उसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस भी लगा रहेगा जो कि तुरंत डिटेक्ट कर लेगा कि आपके पास डिवाइसेस हैं, आप कैमरा अलग से यूज़ कर रहे हैं, आप माइक्रोफोन यूज़ कर रहे हैं अलग से, या अलग से लैपटॉप या मोबाइल कुछ भी यूज़ कर रहे हैं, तो आपको तुरंत वहाँ पे आइडेंटिफाई किया जाएगा और उसके तहत आपके ऊपर कार्रवाई कर दी जाएगी और आपका परीक्षा में नुकसान हो जाएगा। नेक्स्ट, किसी भी तरह से अलग तरीके से वीडियो में छात्र की मदद करते कोई भी दिखना नहीं चाहिए। ऐसा नहीं है कि अगर वीडियो में आप किसी की तरीके से सामने से परछाई किसी की दिखे या पीछे से बोलता बात करता या उस कैमरे के अंदर ना दिखते हुए, उस फ्रेम में ना दिखते हुए भी पीछे से कोई मदद कर रहा है, उसकी आवाज़ आ रही है, उस कंडीशन में भी आपके ऊपर कार्रवाई हो सकती है और आपका ही नुकसान हो सकता है। इसलिए बार बार ये इंस्ट्रक्ट किया जा रहा है कि आपके कमरे में किसी भी तरह का कोई भी दूसरा व्यक्ति आपके सिवा वहाँ नहीं होना चाहिए। तो इस चीज़ की आपको आपको निश्चित करना है कि कोई भी आपके वहाँ पे मौजूद ना हो। दूसरी चीज़ और भी ध्यान देना है, एक साथ अगर मान लीजिए आप चार पांच लोग एक मित्र एक साथ रह रहे हैं तो ये नहीं ज़रूरी है कि एक ही कमरे में बैठ के चारों लोग परीक्षा दें। अगर आप परीक्षा दे रहे हैं चारों लोग बैठ के एक ही कमरे में और प्रॉक्टर ने कहीं कैमरा घुमाने के लिए कह दिया आपका, भले आप कुछ नहीं कर रहे हैं लेकिन अगर वो तीन और एक साथ नज़र आए तो आपके ऊपर फिर भी कार्रवाई हो सकती है। तो इसलिए क्या करें, कोशिश करें अलग बैठें और एक एक अपने सिंगल कमरे में ही बैठ के परीक्षा दें। वहाँ पे और किसी की मौजूदगी एक डेढ़ घंटे के लिए बिल्कुल पाबंदी लगा दें कि आज मेरी परीक्षा है, आप यहाँ पे मौजूद ना हो, अदरवाइज़ मेरे ऊपर कार्रवाई हो जाएगी और मैं परीक्षा से निष्कासित हो जाऊँगा। तो इन बातों का विशेष ध्यान रखना है। हाँ, एक चीज़ और, प्रॉक्टर कभी इंस्ट्रक्ट करेगा आपको कि आप ये चीज़ ना करें तो उसकी बात को सुनें, उससे किसी भी तरह की अभद्रता या अश्लीलता बिल्कुल मत करें, क्योंकि आपका वो चैट बॉक्स भी रिकॉर्ड के अंदर में है। अगर आप ऐसा कुछ भी करते हैं तो उस केस में क्या होगा, आपके ऊपर फिर से कार्रवाई हो जाएगी और आपका करियर का नुकसान होगा। तो इस तरह की कोई भी हरकत किसी को करने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग बहुत ही शालीनता के साथ जैसे आप परीक्षा देते हैं उसी तरीके से परीक्षा देते रहें।
और परीक्षा जब आपकी कंप्लीट हो जाए तो उसको फाइनली सबमिट कर दें और सबमिट करने के बाद आप नेक्स्ट परीक्षा की तैयारी कर सकते हैं उसके बाद। अच्छा, ये देखिए इसमें कुछ और सिस्टम रिक्वायरमेंट्स दे रखा है जो कि बहुत महत्वपूर्ण है। इसको मैं आपको एक बार बस लास्ट जानकारी देना चाह रहा हूँ कि सिस्टम के लिए क्या-क्या चीज़ें महत्वपूर्ण है। सबसे पहला जो इंटरनेट की स्पीड होनी चाहिए वो न्यूनतम 512 के बी पी एस की होनी चाहिए, ठीक है। और जो आपका सिस्टम होना चाहिए उसमें दो जी बी रैम मिनिमम हो और चार जी बी रैम रिकमेंड किया गया है। वैसे दो जी बी रैम होनी चाहिए मिनिमम, जो उसकी प्रोसेसर स्पीड होनी चाहिए 1.5 गीगाहर्ट्ज़ होनी चाहिए या उससे ज़्यादा होनी चाहिए। और जो ऑपरेटिंग सिस्टम प्रेफर्ड किया गया है वो विंडोज़ 10 प्रेफर्ड किया गया है। तो इन सब बातों का भी आप विशेष ध्यान रखें। नेक्स्ट जो है आपका आ, टेस्ट देने के लिए आप Google Chrome browser का मूलतः इस्तेमाल करें, जिसमें आपका वो जो वर्जन हो 75 या उससे प्लस होना चाहिए, ठीक है, जिससे कि आपको किसी तरह की टेस्ट देने में असुविधा उत्पन्न ना हो। नेक्स्ट, स्मार्टफोन, लैपटॉप, डेस्कटॉप किसी से भी परीक्षा आप दे सकते हैं, परंतु बेहतर होगा कि आप लैपटॉप या डेस्कटॉप का प्रयोग करें और उसके अंदर माइक्रोफोन और कैमरा इसेंशियल है, नेसेसरी है, वो होना ही चाहिए। और उसमें Google Chrome जो कि अपडेटेड वाला 75 प्लस वर्जन का होना चाहिए, और आप चाहें तो फायरफॉक्स का भी प्रयोग किया जा कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपका जो स्टेप है इसमें, उसमें क्या करना है, अगर परीक्षा के दौरान आपका इंटरनेट बंद हो जाता है, ये बहुत सारे बच्चों के साथ हो जाता है, तो अगर आपका परीक्षा के दौरान इंटरनेट बंद हो जाता है तो तुरंत हेल्प सेंटर में कॉल करें और वहाँ पर अपने डिवाइस के विंडो को बंद नहीं करना चाहिए। बिल्कुल तुरंत आप हेल्प सेंटर को बताएँ और अपना विंडो डिवाइस का बिल्कुल बंद ना करें। जो आपका एग्ज़ाम विंडो चल रहा है वहाँ पे आप विंडो को ओपन रखें। अगर आप बंद कर देंगे तो आपका टेस्ट शायद सबमिट हो जाए और उस कंडीशन में आप क्वेश्चंस फिर से अटेम्प्ट नहीं कर पाएंगे। लेकिन अगर बंद नहीं करेंगे तो आपका जहाँ तक हुआ था क्वेश्चन वहीं से आपका जब दोबारा इंटरनेट स्टेबल हो जाएगा तो आपका क्वेश्चन फिर से दोबारा वहीं से स्टार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका क्या करना है, उसके बाद आपको ध्यान रखना है कि डिवाइस ब्राउज़र में पॉपअप जो है उसको बंद करके रखना है, क्योंकि अगर परीक्षा के दौरान कोई अन्य पॉपअप नहीं आए, क्योंकि उस कार्य को नेविगेशन माना जाएगा और एक निश्चित संख्या में नेविगेशन के पश्चात यूएफएम के श्रेणी में आरोपित किया जा सकता है, जो कि मैंने आपको पहले ही बता रखा है कि अगर आपने अपने नोटिफिकेशंस को बंद नहीं कर रखे हैं तो क्या होगा, नोटिफिकेशन आपके आते रहेंगे और वो नेविगेशन में काउंट होते रहेंगे और 25 से जैसे आप ऊपर होंगे आप, आपके ऊपर कार्रवाई हो सकती है। नेक्स्ट आपको क्या करना है, कुछ जो आपको आवश्यक स्टेशनरी मटेरियल होगा, जैसे कि पेंसिल हो गया, पेन हो गया, ब्लैंक सीट हो गई, इरेजर हो गया, शार्पनर हो गया, ये सब चीज़ें जो आपको ज़रूरत पड़ सकती हैं वो अपने पास रखें, क्योंकि परीक्षा के दौरान आप उठेंगे हटेंगे कैमरे के सामने तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लगा वो तुरंत डिटेक्ट करेगा। मैनुअली वहाँ प्रॉक्टर बैठा है वो भी डिटेक्ट करेगा कि आप विंडो छोड़ के कहाँ चले गए, आप कैमरे के सामने नहीं दिख रहे हो, तो आपके ऊपर कार्रवाई हो सकती है। तो ये सारी चीज़ें आपको अपने पास ही रखनी है कि परीक्षा के दौरान जैसे आप एग्जामिनेशन हॉल में जाते हैं तो वहाँ पेन कॉपी सब कुछ लेके जाते हैं ना, तो उसी तरीके से यहाँ पे भी अपने पास रखना है। और सीट्स ब्लैंक रखनी है, कॉपी मत रखिए वहाँ पे, आप ब्लैंक सीट रखिए। अगर आपके पास नहीं है तो कॉपी के बीच का पेज निकाल लीजिए, वो रखिए अपने पास, जिससे कि जितना कम आपके सामने चीज़ें रहेंगी उतनी ही ज़्यादा आपके ऊपर कम आशंका होगी और आपकी परीक्षा में आपको किसी भी तरह से परेशान भी नहीं होना पड़ेगा, आपसे कोई सवाल जवाब भी नहीं करेगा, आप आराम से अपना पेपर दे सकते हैं। नेक्स्ट आपको जो ध्यान रखने की चीज़ है कि आपको यह सुनिश्चित कर लेना है कि आपका लैपटॉप, मोबाइल वो पूरी तरह से अच्छे से चार्ज हो, जिससे कि आपकी परीक्षा के दौरान उसमें अगर आपको बिजली ना भी पर मिले तो उस समय आपका क्या हो, वो मोबाइल या आपका लैपटॉप जो है वो डेढ़ घंटे या दो घंटे आपकी जो भी डेढ़ घंटे की परीक्षा, एक घंटे की परीक्षा है, वो आपका आराम से उतना समय पार कर ले जाए। ऐसा ना हो कि बीच में पता चले आपकी बिजली के कनेक्शन की वजह से आपका परीक्षा रुक गया है। तो ये सारी चीज़ें आपको खुद से श्योरिटी रखनी है कि हमारा फ़ोन चार्ज है, लैपटॉप हमारा चार्ज है। इस सब चीज़ों को आपको पहले एक दिन पहले सारी चीज़ें सुनिश्चित कर लेनी है, जिससे कि परीक्षा के दौरान आपको किसी भी तरह की असुविधा ना ना हो। नेक्स्ट आपको जो ध्यान रखना है कि परीक्षा में एक पर्याप्त रोशनी वाले कमरे में शांत माहौल में बैठ के देना है। सभी प्रकार का व्यवधान, चाहे वह आपका बात करना हो, रोशनी कम होना हो अथवा कहीं से कोई और व्यक्ति का आपकी स्क्रीन पर उपस्थित होना हो, आपको यूएफएम की श्रेणी में पहुँचा सकता है। मैं आपको पहले ही डिस्कस कर चुका हूँ कि अनफेयर मीन के तहत आपके ऊपर पूरी कार्रवाई हो जाएगी, जिसमें कि आपको परेशान होना पड़ जाएगा और आपकी परीक्षा कैंसिल हो जाएगी। तो इन बातों का बहुत विशेषतः ध्यान रखते हुए अपनी परीक्षाओं की तैयारी कीजिए और अपनी परीक्षाएँ दीजिए। आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएँ अपनी परीक्षाओं के लिए। पहले अपना Mock test दें, फिर ऑनलाइन परीक्षाएँ दें। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का वीडियो को सपोर्ट करने के लिए। ऐसे ही लगातार आप देखते रहें। धन्यवाद।